इसी तरह मैंने कहा है कि यार चले एक अनधर विलोग करेंगे पेटा तेरे को क्या हो गया क्या कर रहा है अब देखो इस बंदे की वज़ा से हम आ रहे हैं नहीं बलके जीते हैं जीते हैं बहुत दिखाए आपने चपल चपल तोड़ दिया इन बाई ने और मैं जीते किदर अधिया हमारा अस्सलाम अलेकुम भाईयों क्या हाल चाले हैं आपनों के हमें बच्पन में हमारे बड़े हमारे पेरेंस वगेरा आगे पीछे जितने लोग ते तो एक शायर बोला करते थे कि बढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब पढ़ोगे लिखोगे बनोगे बरहाल इस तरह वक्त गुजरते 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 जब बढ़े होगे पढ़ भी नहीं पाए अच्छे मार्स नहीं नहीं पाए और वो क्या है कि नवाब भी नहीं बन पाए और अब इस उमर में आगे जहां अब दिल खेलने को कर रहा है अब जब खेलने जाते हैं तो कोई बोलिंग देता है क्योंकि हमारी वहां बे भी परफॉमिस जीरो हो गिया तो भाईयो इस तरह की जो आप लोगो कहावते शेरोशारी शुनाई जाती है इसको इग्नोर क्या करें इसको जब तक आप लोग नहीं करोगे लाइफ की जण्ड हो जाएगी मतला आप न इधर के रहोगे न आप उधर के रह पाऊगे इसी तरह मैंने कहा है कि यार चले एक अनधर विलोग करेंगे पेटा तेरे को क्या हो गया कहा कर रहा है अब देखो कव्वे भी हम पे हैं न कहा कहा कर रहे है तो आज आप में आए से कितना प्यार है किर्किट मेच से तो मैं इनको बोलता हूँ यह देखो यह ग्राउंड में जाने के लिए हमारा रास्ता है और यह देखो हर जगा कीचड़ी कीचड़ और अब आप इसको देखो किस तरह इसको क्रास करते हुए जा रहे हैं और किस सकती से कीचड़ इतना कि बता नहीं सकते हैं तो इससे आप अंदादा लगा लगा लें कि भाई हमारी कितनी महबत है किर्किट मेच के साथ वो अलग बाते मेच खिलना नहीं आता है यह अलग काूँ नहीं है कि हम अगर विकट पे खड़े होते हैं तो बोलरों की शामत आती है कि हम जल्दी आउट हो जाते हैं इसलिए कि बोलर भी खुश होते हैं कि चलो यार एक आद्विकेट ले ही लिया यह कीचर होते हैं यहां से हम क्राश करते हुए जाते हैं आगे अपने ही ग्राउंड में फिलाल इसको क्राश करूँ इसाना हूँ मैं से लिप हो जाऊं मिस्टर बिलाल पेटिंग कर रहे हैं और पीछे से अगली टीम की और यह वाइट बोल का इशारा एक अवर होच का है बिलाल भाई आपकी वीडियो बन रही है आप फेहमस हो जाओगे अगर आप जीरो पे आउट होके यह ओहाँ इस फिल्लिंग आदी टीम बेठी हुई है पवलीन में जो भी होता पवलीन जो भी है गर्मी से इदर हम मर रहे हैं यह लोग बेठे हुए हाथ ला रहे हैं यह ना काम के हैं ना काज के दुश्मन आना आज के फिलाल पानी के है यह दुश्मन टेम्परेचर बहुत हाई है इस वक्त बोलर और केज का मिस हो गया है हमारे भी बेठे में थोड़ा स्लो है देखते कि केज किया है नहीं किया तब बाग है यह सीन है पिलाल भाई बहुत अच्छा शोट एक दो शोट इस तरह के खेलते रहे ताके आगे बंदू के आथरा बनता जाए अच्छा शोट लगाया लड़के ने मगर यह कांटू में फस गया कांटू से निकल गया यह थो और उस साइड बे कोई नहीं है मिस्टर वकार बेटिंग करने के लिए आई हुए हैं और उमीद है इससे लगाए जा रहा है कि यह गेंदे यहां से खाइब करेंगे फकार आई हुए बेटिंग पे बस ठीक है बेटिंग और यह पोड़ डिसकेशन चल रहा है कैप्टेन के साथ जो इंपायर भी है और सेनियर बेटिंग मिस्टर बिलाल मेहमन इस्ट्रक्शन देते हुए फकार को तो ही बाते होंगे या तो गेंद बाहर या तो हमारे बेटिंग बाहर आउट होके कुछ भी हो सकता है मैचे करमी इतनी है बस अल्ला हाफिज है बादल दूर दूर तक नदर आ रहे हैं इससाइड आने का उनका मून इन निया भाई आजओ बरस जाओ वाइट का इशारा और अमारा ये बेटिमन मिस्टर बिलाल मेहमन जो डेली खेलता है बके वीकली खेलता रहता है और आज बुलता है और खड़ा होना भूल गिया ये और हमारे बंदे बेटना भूल गे चला रहे बेटिंग पर बेटिंग दो बहुत अच्छा मेच केलने के बाद हमने अगली टीम को 75 का टारगर दिया हुआ है अब बिलाल मैमन बैठे हुए इस से हम पूछेंगे के बाई के बेटिंग केसा रहा और फिल्डिंग अर्शिद साब अर्शिद भाई जान इधर आया आप हम आप से आपको पूछेंगे पीछ के साथ दा पिछ फंटास्टिक या नोट फंटास्टिक दा गराउंड इस पानी सब्सक्राइब आप आखरी अवर तक थे और उसमें भी नहीं खेले माशाला देखो मैंने आखरी गेंद के ओपर वाइट को छोड़ा चाहिए ना और आदुसरे चाहिए अब नस चड़ गया था वह चक्का था वह चक्का था नस चड़ गया टीम आईवी ए और वो सब कोशिश कर रहे हैं सब निकले अगली टीम से रुक्वेस्टे जल्दी अपने बेट्समन बेजो ताके मैं बॉलिंग कर रहा हूं वकार सब जितना चोड़ा हो रहे उतना बेटिंग में चोड़ा नहीं हो सके और अर्शद भाई फाल तुमें चोड़े हो रहे न आपको यह अर्शद आ रहे हैं सामने बॉलनों पर टिक करते होई या तो दो ही बात हो सकते इन पर अगली टीम पर अटेक होगा अब साथ साथ में फिल्डिंग भी कर रहा हूं तो फिल्डिंग की वज़ा से जो है न मुझे जादा से जादा वीडियो बनाने का टाइम नह पर हम अपनी वीडियो कंप्लीट करेंगे तीन की सीरीज है मैं एक सीरीज की बनाओं जीत गया है तो अगले मेंच भी जीत जाएंगे कीपर और लेग इंपार भाई वो विकट जो टूटे है उसको तो बनाओ लेग इंपार बोले कीपर का काम है भाई मिस्टर जूलफी जिस तरह बोलते ना गर का सरबरा होता उसी तरह बच्चे होते हमारा कप्टेने से तो हम केसे होंगे सुधर जाओ उस बंदे की वज़ा से हम आ रहे हैं नहीं बलके जीते हैं जीते हैं बहुत दिखाए आपने चपल चपल तोड़ दिया इन बाई ने और में जीते किदर गया हमारा वह जो लास्स में आ रहा मिस्टर हबी बैटिंग करती तो अच्छे करते जब बोलिंग भी करतें अच्छे करतें मगर आद बोलिंग में जाह महिष हमारे हाथ से निकल चुका था मगर हमारे बालोर ने बहुत अच्छा इस जीड़ चुए तक